Hello everyone, competitive exam में आपका एकवाद फिर स्वागत है आज मैं आपके लिए HPGK के कुछ important question लेके आ गया हूँ इसमें हम 15 question को discuss करेंगे जो आपके आने वाले सभी exam के लिए important रहने वाले हैं अब आपको पता है कि CM के द्वारा एलान भी किया गया है कि मार्स से पहले आपकी 10,000 के करीब पोस्टे भरी जाएंगी जिसमें आपकी सबसे ज़्यादा teaching में रहेंगी उसके बाद आपके police, आपके J.O.I.T. और आपके पंचायत secretary और अन्या कई पोस्टेस में हो सकती है तो आपको पता है कि HPGK का इन एक्जामों में काफी imported role रहता है क्योंकि यही जो आपके merit को बनाते हैं और बिगारते भी है तो आप इसलिए अपने जो HPGK उस portion को आप अपना strong कर सकते हो ताकि आपके जो selection के chance easy हो जाते है तो चलिए आज क्या यह वीडियो हम शुरू करते हैं इसमें जो first question है वो है मंडी की बल घाटी किस पाड़ी क्षेतर में आती है यानि कि जो मंडी की बल घाटी है यह किस पाड़ी क्षेतरों में आती है तो यह आती है निमन पहाड़ी मिट्टी 1962 में भारत जर्मन सियुक्त क्रिशी चंगर प्रियोजना हिमाचल प्रदेश की किस गाटी में चलाई गई थी यह जो चंगर प्रियोजना थी जो कि आपके सिंचाई के लिए थी यह चली थी आपके पास बल घाटी में गाटी में 1962 में ये चली थी जर्मनी की साहता से इनेश कोचन है हिमाचल परदेश की पबर गाटी को किस नाम से जाना जाता है जो पबर गाटी है इसे जाना जाता है रोडु गाटी के नाम से रोडु में ये गाटी है पबर गाटी इनेश कोचन है हिमाचल परदेश की किस घाटी में अलपाइन प्रकार के विरिक्ष पाए जाते हैं हिमाचल में जो अलपाइन विरिक्ष पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं सपीती घाटी में नेशकोचने सोलन घाटी किस जिले में स्थित्त है जो सोलन ये घाटी है ये आपके जिला कुलू में स्थित है नेशकवचने धाविन और चेंतो घाटी की जिले में स्थित है जो ये धाविन और चेंतो घाटी है ये आपके पढ़ती है बिलासपुर में पढ़ती है ये आपके बिलासपुर में स्थित है नेशकवचने हिमाच प्रज़्य पप्रदेशु की नाम क्या है? की राझय पख्षी का नाम क्या है? अब ही मैंने आपको बता कि यह सब्सक्राम Adult Report में जुझु राञवों नर्व सब्सक्राइब को फिलर की nackfish ने शेलिद में? हुआ करता था मोर मुनाल स्वरी मुनाल हुआ करता था नेश्क वचने जुजु राणा प्रजदन के अंदर कहां स्थित्त है यानि कि जुजु राणा का जो प्रजदन के अंदर है यह आपके पास रामपूर के सरान में स्थित्त है नेश्क वचने हिमाचल परदेश का परसेंट जो भाग है उसमें चारा गाहा है नेश क्वेचन है हिमाचल परदेश के कुल क्षेतरफल का लगबग कितने पतिशत भाग वनों के अंतरगत आता है हिमाचल परदेश के कुल क्षेतरफल का जो भाग है वो लगबग 16% भाग जो है आपके वनों के अंतरगत आता है हिमाचल परदेश के वन क्षेतरफल का कितना भाग वनों से आचित है यानि कि हिमाचल परदेश का कितना भाग जो है वन क्षेतर से आचित है तो लगबग 30-40% के भाग में हिमाचल में वन फैले हुए है लगबग लेकिन जो 66% भागे उस पर वन लगाये जा सकते हैं इस क्वेचन है वन रिकॉर्ड के नुसार हिमाचल प्रदेश का कुल वन क्षेतरफल कितना है हिमाचल प्रदेश के रिकॉर्ड के नुसार हिमाचल के पास 37,033 kilometer वन क्षेतरफल है जिसमें वल लगे हुए हैं तो याज यह question में आपके लिए लेके आ गया था अगर आपको यह question हमारे अच्छे लगे हो तो आप इस वीडियो को like कर सकते हो और अपने जो इस वीडियो को share कर सकते हो और इसी प्रकार के future update के लिए आप हमारे competitive exam channel को subscribe कर सकते हो competitive exam जो हमारा facebook page है उसको भी follow कर सकते हो क्योंकि वहां भी हम latest job से और आपकी जीके से समंदीत मत्तपुन क्वेशनों को share करते रहते हैं तो आप इस channel को भी और वहां भी follow कर सकते हो धन्यवाद